हेलो, कैसे हैं आप सब? आज मैं लेकर आई हूँ सुपर क्रिस्पी ये नाश्ते की रेसिपी। आप सभी के लिए बहुत ही क्रिस्पी है, आप एक बार इसकी आवाज़ सुन लीजिए। तो देखिए, सुना आपने? बस यही हम आज नाश्ता बना करके तैयार करेंगे और इसे हम दो ही चीज़ों से बनाकर तैयार करेंगे और कुछ ही बेसिक हमारे इसमें मसाले लगेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पहला हमारा हीरो इंग्रेडिएंट्स है आलू। हमने यहाँ पर लिए हैं दो मीडियम साइज़ के आलू और आलू को हमें छील करके तैयार कर लेना है। अगर आपके पास ये बड़े आलू हैं तो एक ही आप आलू ले सकते हैं, छोटे हैं तो तीन ले लीजिए। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा इसे कर सकते हैं। और ये जो नाश्ता है बेहद ही टेस्टी होने वाला है, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। और ये देखिए मैंने आलू को छील लिया। अब हम लेंगे एक कद्दूकस और जो मीडियम साइज़ का किसने वाला होता है कद्दूकस का, बस हमें वैसी से आलू को किस करके रेडी कर लेना है। यानी हमें आलूओं के लच्छे इस तरह से बनाकर तैयार कर लेने हैं। और ये लीजिए हमारे लच्छे बनकर रेडी हो गए हैं। कद्दूकस को आप कर लीजिए साफ़ और इसके बाद हम इसको लच्छों को आलू के डाल देंगे पानी में, नॉर्मल पानी में डालेंगे और दो से तीन बार आप इसे धोकर रेडी कर लीजिए। हमें आलूओं का स्टार्च निकाल देना है। जो दो से तीन बार आप धो देंगे बस ये निकल जाएगा। अब गैस की ओर चलते हैं। गैस पर रख दिए मैंने कढ़ाई और कढ़ाई में हम डालेंगे दो कप पानी। मेज़रमेंट आप बराबर रखेंगे, आपका नाश्ता परफेक्ट बन करके रेडी होगा। दो कप मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ कढ़ाई में। देसी घी एक चम्मच जाएगा। आप यहाँ पर जो रेगुलर तेल यूज़ करते हैं वो भी डाल सकते हैं दो चम्मच, क्योंकि ये देसी घी है मेरा, ये मेल्टेड नहीं है। तो हम एक चम्मच डाल रहे हैं, बटर भी आप डाल सकते हैं। और जो हमने आलू के लच्छे बनाए थे बस वही मैं इसमें डाल दूँगी। आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आप जो मेरी ये रेसिपी है कौन सी सिटी से देख रहे हैं और आपकी मेरी ये रेसिपी कैसी लगती है। नमक जाएगा इसमें एक चम्मच, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए। एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालूँगी। हरा धनिया बारीक कटा हुआ जाएगा इसमें। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी तिल, वाइट वाले तिल डालेंगे दो चम्मच के लगभग। अगर आप, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और अगर हैं तो आप उसका इस्तेमाल ज़रूर करिए, इसका, इस नाश्ते में काफ़ी टेस्ट अच्छा आएगा। और बस अभी हम इसमें डालेंगे, ये मैंने लिया है एक चम्मच दरदरा हरी मिर्ची और अदरक का पेस्ट। आप याद रखिए मैंने यहाँ पर लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आप चाहते हैं तो दो कलियाँ आप लहसुन की इस तरह से ही दरदरी कूट करके यहाँ पर इसी स्टेज पर डाल सकते हैं। और सभी चीज़ों को हमें एक बार मिला लेना है और एक उबाल आने के बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी बारीक कटी हुई एक मीडियम साइज़ की प्याज। मीडियम साइज़ की एक ही प्याज हम डाल रहे हैं और आप इसी स्टेज पर ही डालिए।
और फिर से हमें स्पैचुला को चलाते हुए दो मिनट इसी तरह से हमें इसे पका लेना है। ये देखिए, अभी हमारे पानी का भी कलर चेंज हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें सूजी। मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो कप सूजी, बारीक वाली ले रही हूँ। आपके पास अगर ये मोटी वाली है तो आप मिक्सर जार में डालकर इसे पीस लीजिए। और बस गैस का फ्लेम हम कर देंगे एकदम लो पर और थोड़ी थोड़ी इस तरह से सूजी डालते हुए स्पैचुला कंटिन्यू चलाते हुए हमें इस तरह से ही इसे रेडी कर लेना है। जैसे आप हलवा बनाते हो ना सूजी का, बस इसी तरह से ही हमें सूजी को कंटिन्यू चलाते रहना है। और लम्स फ्री हमें ये बैटर चाहिए, यानी इस बैटर में गांठें नहीं होनी चाहिए। ये देखिए, इसी तरह का हमें ये बैटर चाहिए। बस आप थोड़ी देर में ही देखेंगे कि हमारी सूजी गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। आप स्पैचुला को कंटिन्यू चलाते रहिए। ये मेरा स्पैचुला थोड़ा बड़ा है, मैं क्या करूँगी, अभी थोड़ी देर में ही इसे चेंज कर दूँगी, जिससे कि इसे उलटने पुलटने में आसानी हो जाएगी। इसको रख देंगे साइड में और इस वाले स्पैचुला से, लकड़े के स्पैचुला से हम इसे उलट पुलट देंगे और थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि जो हमारा डो है, इसने हमारे पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ कंटिन्यू। बस इसी तरह का ही हमें यहाँ पर डो चाहिए। बस गैस को कर देंगे अब यहाँ पर ही हम बंद और दो सेकंड एक बार इसे उलट पुलट देंगे, जिससे कि फ्राई पैन में ये नीचे जलेगा नहीं। दो ही सेकंड आप एक से दो बार इसे उलट पुलट दीजिए और ढक कर हमें पाँच मिनट इसी तरह से ही इसे रहने देना है। अब पाँच मिनट बाद मैंने यहाँ पर ले ली हुई है परात बड़ी वाली जिसमें हम आटा लगाते हैं। आप कोई भी बड़ा बर्तन ले सकते हैं और उसमें डालकर इसे इस तरह से फैला दीजिए, जिससे क्या होगा कि ये जल्दी ठंडा हो जाएगा और फिर हम नाश्ता बनाना शुरू कर सकते हैं। ऐसे ही पंद्रह मिनट आप ऐसे छोड़ दीजिए, ये ठंडा हो जाएगा। पंद्रह मिनट हो गई हैं। ये देखिए, मैं थोड़े से हाथ में ले लूँगी तेल और जो हमने सूजी का डो बनाया है उसे हमें मसाज देते हुए एक डो बनाकर तैयार कर लेना है, यानी इसे इकट्ठा कर लेना है एक जगह। आप देखिए वीडियो में कंटिन्यू आप बने रहिए बिना वीडियो को स्किप किए हुए। आज का जो ये नाश्ता है आप सभी को काफ़ी पसंद आएगा। और ये देखिए हमारा डो लग करके रेडी हो गया है। फिर से हम हाथ को कर लेंगे साफ और फिर से मैंने ग्रीस कर लिया है। अब हम फाइनली बनाएंगे नाश्ता। नींबू के आकार का हमें लेना है डो और इसे करना है गोल और हथेली से इस तरह से दबा देंगे और उंगली से हमें इसमें कर देना है होल। आज हम बना रहे हैं सूजी के ये क्रिस्पी वड़े रेसिपी और इस तरह से आपको साइड इसकी यानी एज एज से अंगूठे से और हाथ से इसे सेट कर देना है।
बस इसी तरह से ही बनाकर तैयार करेंगे। चलिए एक और बनाते हैं। तो देखिए फिर से मैंने एक नींबू के आकार का डो ले लिया है और इस तरह से फ्लैट कर लिया है हथेलियों से। और ये यहाँ पर मेरे पास लकड़े की चम्मच रखी हुई थी, बस उसी से हमें इसका होल बन करके तैयार कर लेना है। ये देखिए इस तरह से आप इसे सेट कर दीजिए। और ये देखिए दूसरा बड़ा भी हमारा बनकर रेडी हो गया है। मैंने यहाँ पर पांच बड़े बनाकर रेडी कर लिए। अब हम इसे सेकते रहेंगे और इसे बनाते रहेंगे। गैस पर फिर से मैंने कढ़ाई रख दिया, तेल रख दिया था गर्म होने। जैसे ही तेल हमारा मीडियम गर्म हो जाएगा, हम इसमें अपने बड़ों को सेट कर देंगे। और जैसे ही आप डालेंगे ना तो क्या करिए, दो सेकंड बाद एक बार इसे आप पलट दीजिए। जब आप इस तरह से पलट देंगे ना तो ये बहुत ही क्रिस्पी बन करके रेडी हो जाएगा। ये जो मेरी तरीका है, आप एक बार इस तरह से नाश्ते को बनाकर तैयार करिए। मैं इसमें दो बड़े और सेट कर दूंगी। आपकी कढ़ाई में, फ्राई पैन में जितने आ जाएं आप उसमें इस तरह से इसे सेक लीजिए। आपको इसे सेकने में कम से कम पाँच से सात मिनट लगेगी। गैस का फ्लेम आपको यहाँ पर मीडियम पर ही रखना है और अच्छे से उलट पुलट कर आपको इसे क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। ये जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी होता है। आप किसी भी टाइम इसे बना करके खा सकते हैं। आप इसे चटनी से या सॉस से खा सकते हैं। ये देखिए मैं दिखाती हूँ। ये देखिए हमारे दो बड़े सिक करके रेडी हो गए हैं। देख रहे हैं, देखने में ही कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। ये मेरे घर पे सभी को काफ़ी पसंद आए थे और मैं इसे निकाल दूँगी प्लेट में। और ये लीजिए हमारे सूजी के जो क्रिस्पी, सुपर क्रिस्पी बड़े हैं वो बन कर के रेडी हो गए हैं। मैं इसे सर्व करूँगी चटनी से और फिर से मैं इसे आपको तोड़ करके दिखाऊँगी। ये देखिए, तो आपको अगर आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करते जाएं और नीचे बेल बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मैं जो भी वीडियो डालूंगी वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही नई और यूनिक नेक्स्ट रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए thank you.